हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel LEARNwithKD पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए भूगोल की उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लेकर आए हैं जो UPSSSC द्वारा किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। तो आइए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, वर्ष 2014 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में टिन का अग्रणी उत्पादक देश है? सही जवाब होगा ऑप्शन ए चीन। दोस्तों वर्ल्ड मिनरल प्रोडक्शन 2014-18 के अनुसार वर्ष 2014 में चीन एक लाख सत्तासी हजार चौरानवे मीट्रिक टन टीन उत्पादन के साथ विश्व का शीर्ष उत्पादक देश था। वर्ष 2018 में भी चीन विश्व में टिन का अग्रणी उत्पादक एक लाख सतहत्तर हजार सात सौ सत्रह मीट्रिक टन है। टिन उत्पादन में द्वितीय स्थान पर इंडोनेशिया और तृतीय स्थान पर मलेशिया है। वर्ष 2018 में चीन माइन प्रोडक्शन की दृष्टि से भी टिन उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। वर्ष 2012 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? सही जवाब होगा option C Australia. World mineral production 2012-16 के अनुसार वर्ष 2012 में विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश ऑस्ट्रेलिया था। वर्ल्ड मिनरल प्रोडक्शन 2014-18 के अनुसार वर्ष 2018 में विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश ऑस्ट्रेलिया है, जबकि चीन और गिनी क्रमशः दूसरे एवं तीसरे स्थान पर हैं। किस देश में यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार है? ऑस्ट्रेलिया में। वर्ल्ड न्यूक्लियर एसोसिएशन के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019 में ऑस्ट्रेलिया में यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया में विश्व का 28%, कजाकिस्तान में 15%, कनाडा में 9%, रूसी संघ में 8% तथा अमेरिका में 1% यूरेनियम का भंडार पाया जाता है। जापान में होन्शू नामक द्वीप किसके लिए प्रसिद्ध है? तेल के लिए। दोस्तों जापान का होन्शू द्वीप तेल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। जापान में तेल उत्पादन के केवल 4 चिन्हित क्षेत्र हैं, जिनमें से 3 तोतोमी, इचिगो एवं अकीता होन्शू द्वीप पर ही अवस्थित हैं। अतः इस प्रश्न का अभीष्ट उत्तर विकल्प सी होगा। कौन सा देश सर्वाधिक मरकरी का उत्पादन करता है? मेक्सिको। विश्व खनिज आंकड़ों के अनुसार प्रश्नकाल में दिए गए विकल्पों में मेक्सिको मरकरी पारा का सर्वाधिक उत्पादन करता था। वर्ष 2018 में मरकरी के उत्पादन में चीन प्रथम, मेक्सिको द्वितीय एवं ताजिकिस्तान तृतीय स्थान पर है। निम्नलिखित में से कौन सा एक उर्वरक खनिज नहीं है? टंगस्टन। टंगस्टन एक उर्वरक खनिज नहीं है, यह धूमिल श्वेत रंग की धातु है। टंगस्टन का उपयोग बिजली के बल्बों के तंतुओं को बनाने, काटने के औजार, शल्य चिकित्सा के यंत्र आदि की मिश्र धातुओं में होता है, जबकि शेष उर्वरक खनिज हैं।
विश्व में सोने का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? चीन में। वर्ल्ड मिनरल प्रोडक्शन 2014-18 के अनुसार प्रश्नकाल एवं वर्ष 2018 में चीन विश्व में स्वर्ण का सर्वाधिक उत्पादन करता है। वर्ष 2017 में चीन में कुल वैश्विक उत्पादन का लगभग 13 प्रतिशत, ऑस्ट्रेलिया ने 9 प्रतिशत, रूस ने 8 प्रतिशत तथा अमेरिका ने 7 प्रतिशत उत्पादित किया था। अजरबैजान, जो कभी सोवियत संघ यूएसएसआर का एक हिस्सा था, निम्नलिखित में से कौन सी उसकी राजधानी है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी, बाकू। दोस्तों, अजरबैजान देश की राजधानी बाकू है, उज्बेकिस्तान की ताशकंद है, मंगोलिया की उलान बटोर, यूक्रेन की कीव। वेनिस शहर जो नहरों और पुलों से युक्त है, निम्नलिखित किस देश में है? इटली। दोस्तों, वेनिस इटली का एक प्रमुख नगर है जो नहरों और पुलों से युक्त है। इसे नहरों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से किस देश की समुद्री सीमा भूमध्य सागर पर नहीं है? Belgium. Kingdom kingdom of Belgium उत्तर पश्चिमी यूरोप में स्थित एक देश है। बेल्जियम की समुद्री सीमा उत्तरी सागर से मिलती है, न कि भूमध्य सागर से। बेल्जियम की सीमा फ्रांस, जर्मनी, लग्जमबर्ग और नीदरलैंड के साथ साझा होती है। तुर्की, फ्रांस और यूनान की समुद्री सीमा भूमध्य सागर से मिलती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्पाइन देश है? इटली। दोस्तों, आल्प्स पहाड़ों के आसपास स्थित देशों को अल्पाइन देश के रूप में संदर्भित किया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में अल्पाइन कन्वेंशन द्वारा परिभाषित अल्पाइन देशों में आठ देश शामिल हैं। Italy, France, Australia, Switzerland, Liechtenstein, Germany, Slovenia और मोनाको। इन देशों में से ऑस्ट्रिया और स्विट्जरलैंड के पास पहाड़ी कवरेज का सबसे बड़ा क्षेत्र है। इनमें से कौन सा यूरोपीय देश है? सही जवाब होगा ऑप्शन ए, बुल्गारिया। दोस्तों, बुल्गारिया यूरोप महाद्वीप का एक देश है। इसकी राजधानी सोफिया है। इसके पूर्व में काला सागर अवस्थित है। बुल्गारियन लेव इसकी आधिकारिक मुद्रा है। 140 डिग्री नॉर्थ अक्षांश किस किस के बीच सीमांकन करता है? तो दोस्तों 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश संयुक्त राज्य अमेरिका, पुर्तगाली, स्पेन, इटली, अल्बानिया, ग्रीस, तुर्की, आर्मेनिया, अजरबैजान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, चीन, उत्तरी कोरिया और जापान आदि देशों से होकर गुजरती है। इस प्रकार 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश किसी भी दो देशों के बीच सीमा रेखा का निर्माण नहीं करती। अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच सीमा रेखा का निर्माण करती है। उनचास डिग्री उत्तरी अक्षांश कनाडा और अमेरिका के बीच सीमा रेखा का निर्माण करती है। बाईस डिग्री उत्तरी अक्षांश मिस्र और सूडान के बीच सीमा रेखा का निर्माण करती है। सत्रह डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम के बीच सीमा बनाती है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड द्वारा जारी संशोधित उत्तर पत्रक में इस प्रश्न हेतु ग्रेस अंक प्रदान किया गया।
दुनिया का सबसे छोटा देश है, तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी वेटिकन सिटी। दोस्तों वेटिकन सिटी यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है। वेटिकन सिटी पृथ्वी पर सबसे छोटा स्वतंत्र देश है, जिसका क्षेत्रफल केवल चवालीस हेक्टेयर है। यह इटली के शहर रोम में स्थित है। ईसाई धर्म के प्रमुख संप्रदाय रोमन कैथोलिक चर्च का यही केंद्र है और इस संप्रदाय के सर्वोच्च धर्मगुरु पोप का निवास यहीं स्थित है। विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा देश कौन सा है? Vatican city. निम्न में से सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? तो दोस्तों सही जवाब होगा ऑप्शन ए चीन। उपर्युक्त देशों में चीन सर्वाधिक देशों की सीमाओं को स्पर्श करता है। ध्यातव्य है कि चीन की सीमा चौदह देशों से लगती है। दोस्तों चीन की सीमा चौदह देशों से लगती है। सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? अमेजन बेसिन में। दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक वार्षिक वर्षण अमेजन बेसिन में होता है। यहाँ औसतन वार्षिक वर्षण 200 सेंटीमीटर होता है। यह बेसिन विषुवत रेखीय प्रदेश में पड़ता है, जिसमें यहाँ वर्ष भर वर्षण होता है। इसके अतिरिक्त गंगा बेसिन में औसतन वार्षिक वर्षण 110 सेंटीमीटर होता है, जबकि कनाडियन शील्ड और साइबेरियाई मैदान में अल्प वर्षण होता है। धुंध जो नमी के बड़े कणों से बना है कहलाता है कोहरा। दोस्तों वायुमंडल की निचली परत में विद्यमान छोटी छोटी जल की बूंदों, धुआं अथवा धूल कणों की सघन राशि जिससे अदृश्यता उपस्थित होती है, जिससे अदृश्यता उपस्थित होती है उसे कोहरा कहा जाता है। टर्मिनल डॉपलर रडार टीडीआर किस लिए प्रयुक्त किया जाता है? खराब मौसम में हवाई जहाजों को उतारने में। दोस्तों टर्मिनल डॉपलर रडार मुख्य रूप से खराब मौसम की जानकारी हासिल कर हवाई जहाजों को नीचे उतारने एवं उड्डयन में सहायता करता है। हालांकि कुछ मौसम वैज्ञानिकों द्वारा भी टीडीआर द्वारा एकत्र आंकड़ों का प्रयोग कर मौसम की भविष्यवाणी की जाती है। निम्बस निम्बस किस मेघ को दर्शाता है? वर्षा मेघ को। दोस्तों निम्बस मेघ वर्षा मेघ से संबंधित है। ये बादल धरातल के अधिक नजदीक पाए जाते हैं। काले रंग के ये घने बादल किसी भी आकार के हो सकते हैं। इस बादल से वर्षण उत्पन्न होता है जो कि धरातल पर बारिश, ओला, बर्फबारी आदि के रूप में पहुंचता है। निम्बस एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ वर्षा मेघ या वर्षा तूफान है। दुनिया को समय क्षेत्र में बांटा गया है। समय क्षेत्र की कुल संख्या कितनी है? चौबीस। दोस्तों पूरी दुनिया को कुल चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। भारत में केवल एक समय क्षेत्र है। वर्तमान में सर्वाधिक समय क्षेत्र फ्रांस के पास कुल बारह हैं। ग्रीनविच मीन टाइम से भारतीय मानक समय कितना आगे है? पांच घंटे और तीस मिनट। दोस्तों भारत के मानक समय का निर्धारण बयासी डिग्री तीस मिनट पूरब से किया जाता है। क्योंकि दो देशांतरों के बीच चार मिनट का अंतर होता है, अतः भारतीय मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पांच घंटा आगे है। उल्लेखनीय है कि ग्रीनविच मीन टाइम को शून्य मानकर बाकी देशांतरों की गणना की जाती है तथा शून्य के पूर्व और पश्चिम में 180 डिग्री देशांतर रेखाएं खींची जाती हैं। Greenwich mean time GMT globe पर टाइम जोन की शुरुआत का प्रतीक है और किसी भी समय और किसी भी देश में समय जीएमटी के आगे या पीछे देश के घंटों की संख्या को मापने का समय है। ग्रीनविच निम्नलिखित में से किस शहर के पास स्थित है? सही जवाब होगा लंदन। दोस्तों विश्व को 24 समय जोनों में विभाजित किया गया है। यह विभाजन ग्रीनविच मीन टाइम व मानक समय में एक घंटे अर्थात 15 डिग्री देशांतर के अंतराल के आधार पर है। ग्रीनविच मीन टाइम जीरो डिग्री देशांतर में गुजरता है, जो कि ब्रिटेन के लंदन शहर के पास से होकर गुजरता है। भारत का स्थानीय मानक समय बयासी डिग्री पांच मिनट पूर्वी देशांतर रेखा है, जो ग्रीनविच समय से साढ़े पांच घंटा आगे है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये भी बताएं, ताकि हमारी टीम उस टॉपिक पर वीडियो लेकर आ सके। दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।